और अब आपको लिए चलते हैं हमारे खास शो की तरफ। खास show operation happy ending. Massage यानी बॉडी को रिलैक्स करने के लिए मालिश वाली थेरेपी, लेकिन अब इसी थेरेपी की आड़ में पूरी दिल्ली एन सी आर में चल रहा है sex racket, देह व्यापार का धंधा। इसमें मिली भगत पुलिस की भी है, दलालों की भी है और सेक्स सर्विस देने वाली महिलाओं की भी है। भारत चौबीस ने आज ऐसे ही कई स्पा सेंटर्स को एक्सपोज किया है जहां मसाज के नाम पर खुल्लम खुल्ला देह व्यापार का ये रैकेट चलाया जा रहा था। इसकी शुरुआत होती है एक छोटे से फोन कॉल से।
भारत चौबीस पर आज होगा सबसे बड़ा खुलासा। मसाज सेंटर के नाम पर दलाल लग गए हैं काम पर। स्पा देना तो बहाना है, गंदे धंधे से पैसा कमाना है।
लास्ट वही फिफ्टीन कर देना, उसमें आपका काम पूरा कंप्लीट हो जाएगा।
गली गली खुले स्पा बन गए गोरख धंधे का सेंटर। भारत चौबीस आज आपके सामने उन स्पा सेंटर को एक्सपोज करने वाला है जो स्पा सेंटर के नाम पर मसाज थेरेपी को बदनाम करते हैं। भारत चौबीस आज उन स्पा सेंटर को एक्सपोज करने वाला है जो स्पा सेंटर के नाम पर चलाते हैं वैश्यालय। भारत चौबीस आज उन स्पा सेंटर को एक्सपोज करने वाला है जो स्पा मसाज के नाम पर हर मसाजर को बदनाम करते हैं।
उसमें आपका जैसे मसाज रहेगा, बॉडी टू बॉडी सर्विस और शावर।
भारत चौबीस आज आपको स्पा मैनेजर से लेकर सर्विस देने वाली लड़कियों की एक एक करतूत दिखाएगा, एक एक बात सुनवाएगा, जिससे आपको पता चल सके कि आपकी सुंदर सभ्य दुनिया को कैसे स्पा सेंटर वाले गुप्त रोग का शिकार बना रहे हैं। Operation Happy Ending की शुरुआत होती है राजधानी दिल्ली के द्वारका मोड़ इलाके से, जहां केवल एक फोन कॉल पर हमने अपने लिए सर्विस बुक कर ली।
हेलो, आवाज आ रही है? हाँ जी। वो मैं ये कह रहा था ना कि ये वो मैं जब आया था वो रामफल चौक वाला।
लोकल कार से रास्ता तय कर हम हॉट स्पा पहुंचे। लोकल कार इसलिए जिससे शक की कोई गुंजाइश न हो।
अच्छा यही है।
कुछ ही सीढ़ियां चढ़कर हम स्पा सेंटर के अंदर पहुंचे और हमारे सामने काले रंग के सूट में थी स्पा की मैनेजर।
अरे यार मैं कहाँ कहाँ ढूंढ रहा हूँ गुड्डू, गुड्डू कहाँ है गुड्डू?
पहुंचते ही हमने कुछ जनरल सी बात की, लेकिन मैनेजर साहिबा तो काफी तेज निकली और जल्दी में भी थी।
एक बार पहचान गए थे, मैं द्वारका गया था ना सेक्टर बारह, तो पच्चीस मिल गए थे वहीं।
पहुंचते ही कहा कि कर दीजिए पेमेंट।
एक बार पहचान गए थे, मैं द्वारका गया था ना सेक्टर बारह, तो पच्चीस मिल गए थे वहीं।
अच्छा अच्छा अच्छा,
तो थोड़ा सा रहता है,
कर दीजिए पेमेंट।
दिखा देते दिखा देते।
और इसी के बाद शुरू होती है लड़कियों की परेड। मैनेजर की एक एक आवाज पर लड़कियां लाइन लगाकर हमारे सामने थी।
फेस कराओ। शालू, हेलो,
हेलो
आना। काजल,
हेलो
प्रिया,
हाय।
स्वाति, एक मैं हूँ सर, बताइए।
स्वाति को ज़रा बुलाइए, स्वाति एंड प्रिया।
तन्नू, सपना, स्वाति, दोबारा आओ।
ये इसलिए था कि हम इनमें से किसी एक को पसंद कर उससे सर्विस ले सकते हैं।
आना। काजल,
हेलो
प्रिया,
कौन कौन सी सर्विस सब आपको कैमरे पर सुनवाएंगे, दिखाएंगे।
स्वाति को ज़रा बुलाइए, स्वाति एंड प्रिया।
तन्नू, सपना, स्वाति, दोबारा आओ।
स्वाति को दोबारा बुलाकर हम कंफर्म कर रहे थे कि हम असली कस्टमर हैं।
हेलो स्वाति, हाँ हाँ जी सर,
लड़कियों की परेड के बाद शुरू होना था पैसों के लेन देन का मामला, जिससे डील को फाइनल किया जा सके।
और भी है मैम,
बस यही है स्टॉक।
क्या चार्जेस हैं?
सिक्स हंड्रेड है कोई काउंटर पेमेंट। अगर आप कंप्लीट करते हैं, जैसे पूरा यहाँ का पैकेज है वो टू थाउजेंड का है, उसमें आपका जैसे मसाज बॉडी टू बॉडी।
नहीं नहीं, फ़ोन पे आप बात हुई थी, फ़ोन पे बात हुई थी आपसे, आपने कहा था कि आ जाइए वो करा देंगे।
कितने कितने में कितने में बात हुई थी?
अभी तो ये आधे घंटे पहले बात हुई थी आपसे, आपने कहा था कि बारह सौ में करा देंगे आपका।
हाँ हाँ, तो कितने में सर? बारह सौ में तो नहीं हो पाएगा सर, लास्ट वही फिफ्टीन कर देना, उसमें आपका काम पूरा कंप्लीट हो जाएगा।
सेकंड रहेगा, क्या क्या रहेगा उसमें?
फिफ्टीन, उसमें आपका जैसे मसाज रहेगा, बॉडी टू बॉडी सर्विस और शावर
सर्विस
सर्विस हो जाएगी।
short, single single shot.
हाँ, short, one shot. हाँ, पूरा एक घंटे का टाइम मिलेगा, उसमें चाहे आप आधे घंटे की मसाज लो, आधे घंटे का सर्विस लो, पूरा एक घंटे का टाइम मिलेगा।
स्पा की मैनेजर ने जब हमसे सीधे सीधे सेक्स सर्विस की बात की तो हैरान हम भी थे।
आपने कहा था कि आ जाइए, अभी तो आधे घंटे पहले बात हुई थी आपसे। आपने कहा था कि बारह सौ में करा देंगे आपका।
बारह सौ में तो नहीं हो पाएगा सर, लास्ट वही फिफ्टीन कर देना, उसमें आपका काम पूरा कंप्लीट हो जाएगा।
सेकंड रहेगा, क्या क्या रहेगा उसमें?
फिफ्टीन। उसमें आपका जैसे मसाज रहेगा, बॉडी टू बॉडी सर्विस और शावर।
लेकिन अपनी असली मौजूदगी दिखाने के लिए हमने मैनेजर से थोड़ी बात और की और कहा कि सर्विस अच्छी रही तो
सर्विस शॉर्ट सिंगल का।
पूरा एक घंटे का टाइम मिलेगा उसमें, चाहे आप आधे घंटे का मसाज लो, आधे घंटे का सर्विस लो, पूरा एक
रेगुलर कस्टमर बन जाएंगे।
हम्म।
घंटे का टाइम मिलेगा।
अच्छा।
हाँ कर देगी,
हाँ, रेगुलर कस्टमर रहेंगे हम तो, पास में ही रहता हूँ द्वारका।
बिल्कुल बिल्कुल सर, कर दीजिए, मैं कर बोल दूँगी लड़की को,
जिसके बाद मैनेजर ने हमें एक बार फिर से एश्योरेंस दिया कि वो लड़की को बोल देगी अच्छी सर्विस देने के लिए और फिर पैसों की और पेमेंट की बात करने लगी।
बोल दूँगी, कर दीजिए, मैं कर बोल दूँगी लड़की को, बोल के भेजूँगी। आप फिफ्टीन कर दीजिए, बोल दूँगी लड़की को, बोल के भेजूँगी।
हमने एक बार फिर से मैनेजर से डिस्काउंट की बात की तो एक और परत खुल गई,
कुछ डिस्काउंट परसेंट।
सर बिल्कुल डिस्काउंट करके बताया, फिर वही है मैं आपसे काउंटर पेमेंट लूँगी, लड़की ऊपर आपसे वही दो हज़ार ढाई हज़ार मांगेगी, क्या फ़ायदा, आपका दिमाग भी ख़राब होगा। इस वजह से मैं पूरा कंप्लीट फिफ्टीन ले रही हूँ यहाँ पर। मैं आप लड़की को बोल के भेजूँगी पूरा, किसी चीज़ में कमी नहीं आएगी आपको सर।
हम्म।
यानी कि स्पा सेंटर में सर्विस तो मिलती ही है, लेकिन पेमेंट में मैनेजर और लड़की दोनों की अलग अलग हिस्सेदारी जुड़ी हुई होती है।
बिल्कुल डिस्काउंट करके बताया, फिर वही है मैं आपसे काउंटर पेमेंट लूँगी, लड़की ऊपर आपसे वही दो हज़ार ढाई हज़ार मांगेगी, क्या फ़ायदा, आपका दिमाग भी ख़राब होगा। इस वजह से मैं पूरा कंप्लीट फिफ्टीन ले रही हूँ यहाँ पर।
और तो और स्पा सेंटर के नाम पर सेक्स सर्विस का यह सेंटर आज से नहीं पिछले पांच साल से चल रहा है।
मैं आप लड़की को बोल के भेजूँगी, किसी चीज़ में कमी नहीं आएगी
नहीं, कुछ होता है ना कि जाने के बाद ना।
ना ना सर, एक बार को बुलाना नहीं है, ये आपका स्पा नहीं खुला हुआ, पाँच साल हो गए इस स्पा को खोले हुए।
हम्म।
कर दीजिए पेमेंट, भेज देती हूँ। ना ना सर, एक बार को बुलाना नहीं है, ये आपका स्पा नहीं खुला हुआ, पाँच साल हो गए इस स्पा को खोले हुए।
मैनेजर बार बार पेमेंट करने पर जोर दे रही थी, यानी कि पैसे ही इस धंधे का ईमान और धर्म है।
हम्म।
कर दीजिए पेमेंट, भेज देती हूँ।
हमने एक बार फिर मैनेजर से सर्विस के बारे में कैमरे पर कबूलनामा लिया।
तो क्या क्या रहेगा जैसे?
Massage, body to body service और शावर और कर दीजिए लड़की।
sex racket का ये स्पा सेंटर डिजिटल पेमेंट भी लेता है।
इस पे कर दीजिए, कैश करेंगे सर्विस और शावर
यहां पेमेंट के लिए बार कोड भी लगा है, लेकिन हमने कैश में ही पेमेंट की।
Okay ma'am.
इस पे कर दीजिए, कैश करेंगे, ठीक है कर दीजिए।
हम्म।
इसके बाद हमारे सामने फिर दोनों लड़कियों की परेड हुई और हमने स्वाति को ही फाइनल किया।
हम्म। दिखाइए, दोनों को बुलाइए ना।
स्वाति और सपना दोनों आओ। हाँ? सपना, स्वाति, सपना, इनके लिए बोल दीजिए।
ओके।
स्वाति कर दीजिए।
पेमेंट के बाद पता चला कि पैसों का मामला नीचे काउंटर पर होता है और सर्विस उसके ऊपर वाले फ्लोर पर मिलती है।
बिल्कुल सर, दोबारा बुलाना है, ये नहीं कि नहीं बुलाना, काम आपको अच्छा मिलेगा।
मैनेजर ने हमें ऊपर जाने को कहा। सीढ़ियों से चढ़कर हम ऊपर पहुंचे, जहां पहले से सोफे पर एक शख्स सो रहा था और दो शख्स इंतजार कर रहे थे। वो कस्टमर थे या नहीं, इसका हमें नहीं पता। थोड़ी ही देर बाद जिस लड़की स्वाति को हमने फाइनल किया वो आ गई और यहीं से शुरू हुआ हमारे स्टिंग का दूसरा पार्ट।
कैसे स्पा सेंटर मसाज के नाम पर करते हैं सेक्स का धंधा।
हम्म।
हम कमरे के अंदर थे और हमारा एक ही मकसद था
हम इधर पास करते हैं,
डर लगता है।
कि स्वाति से धंधे के हर एक राज को कैमरे पर उगलवाना।
नीचे ये है डोर है चार है,
जैसे ही भारत चौबीस के रिपोर्टर और स्वाति दोनों थोड़ा कंफर्ट हुए, स्वाति ने सब कुछ बताना शुरू कर दिया।
हम्म। पुलिस वुलिस का भी डर रहता होगा।
पुलिस का तो यहाँ कोई वो नहीं है। हम्म, कोई जब वो होता है जैसे छब्बीस जनवरी वगैरह होता है जब होता है कोई डर, उस टाइम बंद रहता है। जब कुछ हो नहीं रहता ना तो एम सी टी वाले जैसे होता है बीट वाला सब पुलिस वाले से इन लोग को मिले हुए रहते हैं ना, पैसे जाते हैं तो वो लोग बता देते हैं पहले जो आज ऑफिस।
हाँ वो मैं वो तो जाते होंगे। किनको किनको जाता है पैसा? पैसा सबको जाता होगा।
हाँ, स्पा जो जिन्होंने खोल रखा है ना, जैसे स्पा चलाता है तो उनको पुलिस वाले को पैसे जाता है, उनसे मिले हुए रहते हैं। तो यहाँ पे, हाँ यहाँ पे पुलिस वाले भी तो आता है सर्विस करने, बहुत आता है, ड्रेस में नहीं आता है वैसे आता है।
इसीलिए इसीलिए सेफ है। हम्म। किनको किनको जाता है पैसा? पैसा सबको जाता होगा।
तो स्वाति ने एक खुलासा कर दिया कि कैसे पुलिस के संरक्षण में ही यह धंधा फल फूल रहा है, क्योंकि जुर्म की इस
हाँ, स्पा जो जिन्होंने खोल रखा है ना, जैसे स्पा चलाता है तो उनको पुलिस वाले को पैसे जाता है, उनसे मिले हुए रहते हैं।
इसीलिए इसीलिए सेफ।
कमाई में एक हिस्सेदारी इलाके के पुलिस को भी मिलती है।
हाँ, यहाँ पे पुलिस वाले भी तो आता है सर्विस करने,
हम्म।
स्वाति बार बार हमारे रिपोर्टर से कपड़े उतारने को बोल रही थी और फिर वो पैसों की बात पर लौट आई
ड्रेस में नहीं आता है वैसे। हाँ, उतार लेंगे कोई। टोटल पेमेंट हो गए ना आपके, कितने के टोटल?
हम्म हम्म।
पंद्रह सौ। सात सौ मिलता है हमें, सौ रुपये से ठीक है कट के।
अच्छा, आपको सात सौ मिलता है।
हाँ, अंदर हमें को मतलब जैसे हैंडल हम अच्छे हैंडल करते हैं तो हमें टिप दे देता है, कोशिश से बंदा।
हाँ, मैं तो रेगुलर आऊँगा।
हम्म?
और देखते ही देखते मसाज से पहले ही स्वाति ने अपने सारे कपड़े उतार दिए। मसाज के नाम पर यह स्पा सेंटर सेक्स का धंधा करता है, ये हमारे कैमरे में कैद हुआ और हॉट स्पा सेंटर एक्सपोज्ड हो गया।
उतारिए आप अंदर जाओ, वहाँ तक के नीचे रख।
हाँ, रुकते हैं, थोड़ा नया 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 है।
स्पा सेंटर्स का ये काला धंधा केवल एक स्पा सेंटर में ही नहीं चल रहा है, बल्कि दिल्ली के केवल द्वारका इलाके में ही ऐसे तमाम स्पा सेंटर्स हैं जिन्होंने इस रैकेट को अपने धंधे की रीति ही बना लिया है। और ऐसे में इन रैकेट्स को एक्सपोज करना बेहद ही अहम हो जाता है। देखिए रिपोर्ट।
स्पा सेंटर के sex racket का काला धंधा केवल इसी हॉट स्पा में नहीं चल रहा, बल्कि दिल्ली के अलग अलग इलाके में भी ऐसे सेंटर आम हो चले हैं। एक ऐसा ही स्पा सेंटर है ऑरा स्पा सेंटर। यहां भी जाते ही हमसे पैसों की मांग की गई।
आ जाइए सर, पेमेंट करा दीजिए।
दिखा दो थोड़ा सा। हम्म
पेमेंट के बाद स्टाफ दिखाऊंगी। स्टाफ अच्छा है सर, स्टाफ है अच्छा। पेमेंट करा दीजिए, अंदर दिखा दूंगी।
कितने ऑप्शन है?
वन थाउजेंड रुपीज़ है। ऑप्शन है सर टोटल आठ दस लड़कियाँ।
हम्म तो सब डिस्काउंट बता रहे थे ना?
वन थाउजेंड है, डिस्काउंट करके दे दीजिए नाइन हंड्रेड।
फ़ोन पे कुछ और आपने कहा था,
सेवन डबल नाइन बोलो, करा दो सेवन डबल नाइन।
तो वहाँ क्या देना होगा?
अंदर की बात आप अंदर कर लीजिएगा,
हम्म
अंदर की बातें अंदर कर लीजिएगा सर। अंदर क्या लेगा लग, ल, लेगी लड़कियाँ? बारह सौ लेगी, पंद्रह सौ ले लेगी, और क्या ले लेगी? दो ले लेगी, इससे ज़्यादा थोड़ी लेगी। पहले मसाज तो लीजिए सर, अंदर की बातें आप अंदर कर लेना। मूड बनेगा तब, मैंने तो पहले मसाज तो लेकर के देखो आप।
हेलो। मैंने बताया तो सर, एट हंड्रेड।
आ जाइए।
फिर हमको अंदर गलियारे से एक कमरे की ओर ले जाने लगी। पहले दिखे कमरे में हमें अंदर जाने को कहा।
दिखा दूंगा ना।
हाँ,
कमरा बंद हो गया। अब हम इंतजार करने लगे। कमरे के बाहर लड़कियों और मैनेजर की आवाज साफ सुनाई दे रही थी। इस बीच मैनेजर सभी लड़कियों को एक एक करके बुला रही थी, अलग अलग नाम लेकर। करीब पांच मिनट के भीतर ही कमरे का दरवाजा खुलता है और कमरे के बाहर गलियारे में लड़कियों की परेड शुरू हो जाती है। मैनेजर एक एक लड़की का नाम ले लेकर सबको इंट्रोड्यूस कराती है।
ये रिया है सर, ये वंदना है सर, ये रेखा है सर, ये शीतल है सर। रिया जल्दी आ। Hello sir, ये रिया है सर, ये साउथ इंडियन है।
hello
थोड़ी देर बाद स्पा की मैनेजर एक लड़की को कमरे में फाइनल भेजती है और कमरे में भेजते ही हमसे कहती है।
हेलो।
ठीक है सर, दो हज़ार रुपये दे देना इसको, दो से कम में नहीं सर। अच्छा बढ़िया, लेकिन सर सर को सर्विस दे देना, ठीक है।
अब हमने इस लड़की से भी बातें शुरू की और पूछा कि क्या क्या सर्विस मिलेगी। लड़की ने बोला शॉर्ट और सर्विस करूंगी।
बॉडी टू बॉडी करूँगी पहले, ठीक है, उसके बाद प्रोटेक्शन लगा दूँगी, लास्ट में सर्विस करूँगी।
हम्म। हम्म।
तीन चीज़ें करूँगी मैं।
जैसे ही हमने पैसे दिए, लड़की ने अपना काम चालू कर दिया और हमारे रिपोर्टर से चेंज करने के लिए बोलने लगी। हमारे रिपोर्टर ने एक बार फिर कहा कि बैठ के बात करते हैं, तो लड़की मानने को तैयार नहीं हुई। थोड़ी ही देर के बाद इस स्पा सेंटर की लड़की ने भी हमारे कैमरे के सामने अपने कपड़े उतार दिए। दिल्ली का ये स्पा सेंटर भी हमारे स्टिंग ऑपरेशन में एक्सपोज हो गया।
तो स्पा सेंटर्स के इस काले धंधे की पोल खोलने के लिए हमारे रिपोर्टर एक और स्पा सेंटर पहुंचे और ये था द्वारका सेक्टर पांच का हॉट स्टोन स्पा सेंटर। लेकिन इस स्पा सेंटर की खासियत यह है कि यहाँ लड़कियां मसाज तो देती हैं, एक्स्ट्रा सर्विसेज भी करती हैं और तो और वक्त मिले तो रिसेप्शनिस्ट भी खुद ही बन जाती हैं। देखिए।
भारत चौबीस के कैमरे में स्पा सेंटर दर स्पा सेंटर काले धंधे की काली करतूत कैद होती जा रही थी और एक्सपोज ऑपरेशन के इस सफर में अगला पड़ाव बना द्वारका सेक्टर पांच का hot stone spa. Hot stone spa में हमें रिसेप्शन पर एक लड़की बैठी मिली। बातचीत शुरू हुई और थोड़ी देर की बात के बाद लड़कियों की परेड शुरू हो गई।
एक मैं हूँ मुस्कान। ओके, एक बार फेस कराना गाइस, जो जो फ्री है फेस करा दो।
Okay.
हाँ बाहर। इनका नाम काजल।
हेलो.
ओके, ये प्रिया।
हेलो.
पायल नहीं करती,
हम्म।
पायल। ओके, और कौन फ्री है? जस्सी, इनका नाम जस्सी।
लेकिन यहां एक छोटा सा ट्विस्ट आया। अभी आपने देखा जिस चश्मे वाले लड़के ने एंट्री मारी, दरअसल वो इस स्पा का असली मैनेजर था और लड़की अभी तक हमें डील कर रही थी वो खुद सर्विस करती है इसी स्पा सेंटर में। इसके बाद उस लड़के ने हमसे बातचीत शुरू कर दी। इस लड़के ने जो अब इस स्पा सेंटर का मैनेजर था, उसने वीडियो कॉलिंग से लड़कियां दिखानी शुरू कर दी।
फेस करा दे बस स्टॉप।
नीचे दिखाएंगे जरा, फिर तुम्हारी आंखें भी बड़ी करनी पड़ेंगी।
निक्की फेस कराओ।
हाँ हाँ।
निक्की मैम फेस करा दो।
हम्म जो भी है मुस्कान को कर दो।
इसके बाद जो लड़की रिसेप्शन पर थी उसी के साथ हमारी डील फाइनल हुई और वो हमारे रिपोर्टर के कमरे में पहुंच गई।
और पैकेट लगा के। हम्म।
जिम जा रहा हूँ ना तो बैंड बजी पड़ी है।
क्या
जिम जा रहा हूँ तो बैंड बजी पड़ी है।
समझी नहीं मैं,
समझ नहीं रहा हूँ।
दोबारा बोलो।
जिम जा रहा हूँ ना तो बैंड बजी पड़ी है।
तो फिर भी बैंड बजे तो उससे उसका क्या कनेक्शन? चलो कोई नहीं।
You are interesting guy.
Hmm
You are interesting.
क्या चीज? काम
क्या
अपनी तरफ से तो अच्छा ही करेंगे।
क्या क्या करेंगे
अच्छा
तुम भी?
तब भी तुम बताओ तुम्हारा क्या टेस्ट है?
हर वीकेंड आ जाऊँ,
हाँ।
हर वीकेंड आ जाऊँ।
<laughs> उम्मीद तो कुछ ऐसे करते हैं, कपड़े आप यहाँ टांग दो आराम से। हम्म। नच मेरी। हाँ बिल्कुल, करो करो आप करो, कर ही रही हैं हम तो।
बंद कर दो।
हाँ लॉक है, आप चेंज करके वॉश करो, मैं एक बार पानी चेक कर लेती हूँ बाहर पानी आ रहा है।
स्पा की वो पार्ट टाइम मैनेजर अब कमरे में हमारे रिपोर्टर को सर्विस दे रही थी, लेकिन इस सर्विस में मसाज से ज्यादा जोर सेक्स सर्विस पर था। सर्विस देने वाली लड़की भी इससे बखूबी समझ रही थी और जान रही थी। साथ ही सबसे बड़ी बात ये कि वो हर कंडीशन में हमारे रिपोर्टर को सर्विस देने के लिए तैयार थी, जिसकी कीमत महज कुछ रुपए थी। और पानी चेक करने के बाद थोड़ी देर बाद ही वो फिर से वापस कमरे में आ गई।
पैंट रख दो सर यहाँ, आप पूरा चेंज कर लो।
You are stylish guy.
हाँ
You are stylish guy. Can't expect कि you are in this field. मुझे मुझे बिलीव नहीं हुआ था कि मुझे लगा था कि you are receptionist.
Okay.
कहाँ रहते हो?
Basanganj.
Number share करोगे?
सॉरी,
नंबर शेयर करोगे?
पर्सनल एंड प्रोफेशनल बात नहीं नहीं चाहती यही।
बाहर। हम्म नहीं।
वॉश कर लो बेटा, जाओ वॉश वगैरह करो।
Your age?
Sorry, हाँ
Your age?
Twenty two.
College में
नहीं।
फिर?
<laughs> काम पे कंसंट्रेट करें डियर।
ओके।
चेंज कर लो, वॉश कर लो। यस। ओह <laughs> कहाँ रहते हो? हाँ दिल में तो रहते ही हो, बट जगह भी होगी ना, किस कोने के दिल के किस कोने में रहते हैं।
इस बातचीत के बाद सर्विस देने वाली इस लड़की ने कमरे की लाइटें बंद कर दी और अपने कपड़े उतार दिए, जिसे कैमरे की फ्लैश लाइट में हमारे रिपोर्टर ने एक्सपोज कर दिया।
टोर्च वाला फोन दो मुझे।
तो आपने देखा कि स्पा सेंटर्स का ये काला गोरख धंधा कैसे चलता है, कैसे मसाज थेरेपी के ये वेलनेस मॉडल में इलनेस का धंधा हो रहा है। लेकिन इससे बड़ी भी एक कॉन्स्पिरेसी है और वो है होटल्स में होने वाला देह व्यापार, वो भी विदेशी लड़कियों से, जिनको दुश्मन मुल्क हनी ट्रैप के नाम पर इस्तेमाल करते हैं और यही हिंदुस्तान के लिए बड़ा खतरा हो सकते हैं। इसका भी ऑपरेशन एक्सपोज हमारे रिपोर्टर ने अंडरकवर एजेंट बनकर किया। देखिए।
भारत चौबीस ने ये एक्सपोज ऑपरेशन दिल्ली के महिपालपुर में किया। महिपालपुर दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट के पास का वो इलाका जहां कई बड़े और छोटे होटल्स हैं और इन होटल्स में कुछ में चलता है जिस्म का सौदा। महिपालपुर में एजेंट के बताए पते पर हमारे अंडरकवर रिपोर्टर पहुंचे तो दलाल ने बताया कि वो स्पा में काम करता है और अगर इंडियन लड़की चाहिए तो स्पा में मिलेगी, अगर रशियन चाहिए तो वो होटल के कमरे में मिलेगी, लेकिन उससे पहले होटल का कमरा बुक कराना पड़ेगा, जिसके लिए I D card जरूरी है।
देखने
या इनको हज़ार रुपये दीजिए, रूम में बैठिए, रूम में दिखा रहा हूँ आपको।
अब पसंद नहीं आया तो?
बिल्कुल पसंद आएगा, रूम लीजिए आप, रूम लीजिए आप।
सॉरी,
सर पाँच मिनट के अंदर मैं दिखाऊंगा ऑप्शन आपको, रूम लीजिए, रूम में बताइए।
वो ठीक है लेकिन पसंद वाली भी बात होती है ना।
सौ परसेंट पसंद आएगा, जब पहले सौ परसेंट पसंद आएगा।
ऑप्शन तो रूम में मिलेगी ना आपको, यहाँ तो नहीं दिखा सकते, समझ सकते हो।
तो पसंद नहीं,
रूम ले लीजिए, रूम के लेने के बाद आपको ऑप्शन दिखा दी जाएगी।
क्या प्राइस वगैरह क्या है?
वो आपकी उनसे बात हुई होगी ना, क्या बात हुई थी? हुई होगी।
लेकिन इसके बाद बिना किसी I D proof के हमारे रिपोर्टर को रूम दे दिया गया,
Are you from?
जिसके बाद रिपोर्टर के कमरे में वन पीस पहने गीले बालों वाली एक विदेशी लड़की की एंट्री होती है, जो खुद को रशियन बताती है।
Are you from Russia? Ukraine? Hello, I am fine. Are you from? Are you from Russia?
ये रशियन लड़की लगातार कमरे में चक्कर काट रही थी और रिपोर्टर फोन पर एजेंट से बात कर रहे थे। एजेंट ने बताया कि ये लड़की न हिंदी समझती है न हिंदी जानती है। इसके बाद ये रशियन लड़की अपने एजेंट से बात करती है और दो घंटे की बात होती है। इसी दौरान वो बोलती है फिर। रिपोर्टर ने इसी लड़की से इसका नाम पूछा तो उसने अपना नाम बुली बताया। देश और जगह पूछी तो उसने रशिया और यूक्रेन बताया, साथ ही साथ नाम कजाकिस्तान का भी लिया। ये लड़की लगातार रिपोर्टर को घुमा रही थी, वो बात नहीं करना चाहती थी। उसे रशिया यूक्रेन की जंग से कोई लेना देना नहीं था। लेकिन जब बात कपड़ों की आई तो ये रशियन लड़की हिंदी पर उतर आई। जैसे ही ये रशियन अपने कपड़े उतारने वाली थी, कमरे की घंटी बजी और दरवाजा खोलते ही इसने कहा, क्या हुआ? जिसे सुनकर कोई भी नहीं कह सकता कि इस लड़की को हिंदी नहीं आती है या फिर ये हिंदी नहीं समझती है। और आखिर में वही हुआ जिसके लिए हमारे रिपोर्टर इस होटल के कमरे में गए हुए थे। इस रशियन लड़की ने भी हमें कस्टमर मानकर खुफिया कैमरे के सामने खुद को एक्सपोज कर दिया। लेकिन ये केवल देह व्यापार का ही धंधा नहीं है, बल्कि ये मामला देश की सुरक्षा से भी जुड़ा है। जैसे हमने एक्सपोज ऑपरेशन में स्पा और होटल्स को एक्सपोज किया, वैसे ही सामने वाला भी किसी स्पा या फिर होटल के कमरे में सामने वाले का अश्लील वीडियो बनाकर उसे ब्लैकमेल कर सकता है और उस ब्लैकमेलिंग की कीमत कुछ भी हो सकती है, कुछ भी। दिल्ली से सुमित कुमार के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, भारत चौबीस।
तो देखा आपने किस तरह से स्पा के नाम पर जिस्म का धंधा चल रहा है और वेलनेस के नाम पर इलनेस का काम किया जा रहा है।